गाइस तो हम नेक्स्ट फाइव एथलीट्स के बारे में बात करेंगे जो कि मतलब उनके तरफ से थोड़ा बहुत न्यूज़ आ रहा कि वो भी compete करने वाले हैं हमारे जो अभी दिल्ली में होने जा रहा है प्रो शो। तो गाइस कैसे हो आप लोग, मैं मनीष सिंह एंड आप लोग देख रहे हो Singh Fitness Era. तो गाइस मैं फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड आज हम पांच एथलीट्स के बारे में बात करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पे मैं पहले उनका नाम बता दूं, डेल्टा दिलीप, राजा अजीत, रवनीत सिंह, लवप्रीत और जुनैद कालीवाला। गाइस तो हम सबसे पहले जो हमारे एथलीट्स हैं उनके बारे में बात करेंगे, राजा अजीत के बारे में। गाइस देखो, राजा अजीत लास्ट वन ईयर में उन्होंने एक अच्छा मेजर चेंज करा अपने बॉडी में एंड आप लोगों ने देखा होगा एंड वैसे आप लोग देख सकते हो लास्ट टाइम जब इन्होंने प्रो कार्ड जीता था और इस टाइम में बहुत ही ज़्यादा मेजर चेंज दिख रहा, जो कि इनमें साइज का सबसे बड़ा चेंज दिख रहा। अपने फ्रेम में इन्होंने अच्छा मसल मास पुट ऑन करा। एंड गाइस मैं होप करूंगा कंडीशनिंग पर ये इनको वर्क करना चाहिए, क्योंकि लास्ट टाइम भी मैंने देखा आ, इनके पास साइज था लेकिन कहीं ना कहीं कंडीशनिंग का लैक था। एंड जो इनका फ्रेम है मिड सेक्शन खास करके बहुत इंप्रेसिव, बहुत मतलब आप जब वो खड़े होने के बाद ना सबसे पहले जो नज़र जाता है जज का वो इनके जाता है मिड सेक्शन पे, और मेंस फिजिक का game mid section like waist shoulder का रेशियो जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा डिपेंडेंट करता है गाइस। तो इनसे होप करेंगे कि इस बार ये full condition full pick बिक हिट करके आएंगे तो कहीं ना कहीं गेम में बने रहेंगे गाइस। आप लोग क्या सोचते हो इनके बारे में, आप लोग comment करके बता ही सकते हो। तो गाइस जो हमारे नेक्स्ट एथलीट्स हैं वो है डेल्टा दिलीप गाइस। तो डेल्टा दिलीप का कंडीशन आप देख सकते हो, ये इनका करंट कंडीशन है। कंडीशनिंग की बात करेंगे तो कंडीशनिंग तो ठीक ठाक दिख रहा है गाइस एंड अभी अभी अच्छा खासा टाइम बचा हुआ है, तो इनसे एक होप करेंगे कि इनको थोड़ा अपने फ्रेम में मसल मास पुट ऑन करना चाहिए। हार्डनेस ये बॉडी इनके बहुत ही ज़्यादा पकड़ता है, मतलब फुल टाइट होकर आते हैं ऑन the stage और मतलब फुल कंडीशन में आते हैं। तो इनसे यही होप करेंगे कि साइज यदि इनके पास यदि थोड़ा और आता है तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। और वैसे मैं बताऊं पोजिंग, खास करके पोजिंग बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव करते हैं और बैक से भी अच्छा खासा लाइनअप को डोमिनेट कर सकते हैं क्योंकि इनका बैक अच्छा दिखता है एंड कंडीशनिंग बिल्कुल ऑन द पॉइंट होता है। तो अधिक फ्रेम में ये कुछ अधिक quality muscle mass put on करते हैं गाइस, तो कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छा करेंगे। वैसे इनका जो स्टाइल होता है पोजिंग करने का साइड से, जिसके वजह से मतलब वैसे इनका वेस्ट और शोल्डर देखो ना तो बहुत को ज़्यादा मतलब जो रेशियो होना चाहिए वो नहीं होता है, लेकिन जो इनका खड़ा होने का स्टाइल है उससे मतलब ढक जाता है वो चीज़। और कंडीशनिंग यदि बिल्कुल ऑन द पॉइंट रहेगा विद साइज तो बिल्कुल स्टेज में बुम बुम होने वाला है गाइस। तो आप लोग comment करके बताना कि डेल्टा दिलीप का फेक के बारे में आप लोग क्या सोचते हो। जो हमारा नेक्स्ट एथलीट्स हैं वो है रवनीत सिंह। तो गाइस रवनीत सिंह का देख सकते हो ये इनका करंट कंडीशन है। कंडीशनिंग की बात करेंगे तो कंडीशन तो बढ़िया लास्ट टाइम भी मेरे को लग रहा था, लेकिन मिड सेक्शन मेरे को बहुत इंप्रेसिव नहीं लग रहा था। लेकिन इस बार आ, इनके पास साइज तो बहुत अच्छा है, फ्रेम इनका बहुत अच्छा है।
यदि बैक की बात करूंगा तो बैक मैं बताऊं रियली बहुत इंप्रेसिव इनका लगता है एंड आर्म्स का साइज बहुत बहुत ही तगड़ा। और सबसे जो इंप्रेसिव चीज़ है वो फ्रंट लुक से जब ये खड़े होते हैं ना तो वेस्ट और शोल्डर बहुत मतलब लेट्स इनका बाहर आता है, जिसकी वजह से वेस्ट बहुत कम दिखता है और शोल्डर बहुत ही ज़्यादा ब्रॉड दिखता है। तो गाइज मतलब रियली बताऊं बहुत इंप्रेसिव है, बैक से बिल्कुल लाइनअप को डोमिनेट करेंगे। तो गाइज हम लोग को देखना होगा कि क्या इस बार रवनीत सिंह कोई प्लेसिंग सिक्योर कर पाते हैं या फिर नहीं, वाट एवर जो भी हम लोग को देखना होगा। तो आप लोग comment करके बताना कि इनका फिजिक आप लोग को कैसा लगा। हमारे नेक्स्ट एथलीट्स हैं वो हैं लवप्रीत गाइस। तो आप लोग जानते होंगे कि अभी लास्ट टाइम 222 में इन्होंने प्रो कार्ड जीता और उसी दिन ये प्रो शो में आए थे। इनका प्लेसिंग आई थिंक 8 था, तो बहुत ही ज़्यादा मतलब देखकर बहुत इंप्रेसिव लग रहे थे। और रियली मैं बताता हूँ मेरे को ये लास्ट टाइम से अभी मतलब पिछले एक साल से ना मेरे को एक, ये एक ऐसे एथलीट्स दिखे हैं जो कि इंप्रूवमेंट लाइक इनमें एक इंप्रूवमेंट दिखता है। और कंडीशन कंडीशनिंग के मामले में बात करूं रियली बताऊं बहुत इंप्रेसिव, पोजिंग भी इनका बहुत ही ज़्यादा खतरनाक, मतलब ऑन द स्टेज से पहले और on the stage, back stage और ऑन द स्टेज में इनका बॉडी बहुत ही ज़्यादा चेंज हो रहा था लास्ट टाइम, और इस टाइम तो और भी ज़्यादा कहीं ना कहीं ये वर्क करके आएंगे। और वैसे मैं बताऊं तो शोल्डर से भी डोमिनेट करते हैं ये, इनका शोल्डर बहुत ही ज़्यादा राउंडनेस होता है, फुल वैली दिखता है और बैक भी अच्छा खासा है गाइज। और पोजिंग तो बहुत फ्लो में करते हैं, बहुत अच्छा करते हैं। मिड सेक्शन बिल्कुल शार्प है, कोर बिल्कुल एकदम विजिबल जो होता है फुल कंडीशनिंग में, जैसे आप बात कर सकते हो बिलाल अली हो गया, इन सब जैसा इनका कोर बहुत स्ट्रॉन्ग मेरे को दिखता है। हाँ कहीं ना कहीं थोड़ा सा जब बिग पॉइंट जो लगता है इनका चेस्ट, लोअर चेस्ट मेरे को बहुत इंप्रेसिव नहीं लगता है और अपर भी बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं लगता है। तो कहीं ना कहीं इनको थोड़ा सा और अपने फ्रेम में यदि मसल मास पुट ऑन करके आते हैं और कुछ चेस्ट पे वर्क करके आएंगे तो लास्ट टाइम से कहीं ना कहीं बेहतर प्लेस ये सिक्योर कर सकते हो, होप करता हूँ गाइस। तो आप लोग बताना कि लवप्रीत के बारे में आप लोग क्या सोचते हो, आप लोग comment करके बता ही सकते हो। तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट एथलीट्स हैं वो है जुनैद कालीवाला गाइस। तो जुनैद कालीवाला देख सकते हो ये इनका रिसेंटली करंट फिजिक अपडेट है और मेरे को लग रहा है इस साल फिर से compete करने वाले हैं। वैसे मैं बता दूं लास्ट टाइम इन्होंने कंप्लीट compete करा था बट फाइनल में ये नहीं आए थे, तो इनके आगे डी एन क्यू जो भी लगा था तो बहुत सारे लोगों ने बोला do not qualify whatever, but इनका एक्सप्लेनेशन है कि ऐसा नहीं है करके। तो जो भी है, तो जो बीत गई सो बात गई। तो इस बार के हम देखेंगे क्या जुनैद कालीवाला कितना इंप्रूवमेंट कर। वैसे मैं बताऊं तो कहीं ना कहीं साइज में तो इन्होंने अच्छा इंप्रूवमेंट करा, बट वही है लास्ट टाइम में I don't know पता नहीं इनके साथ क्या होता है, कंडीशनिंग ये हिट नहीं कर पाते। पिछले दो तीन सौ में हमने देखा इनको, और मिड सेक्शन जिस तरीके से होना चाहिए उस स्टेज नहीं दिख पाता है। तो मिड सेक्शन पे कहीं ना कहीं इनको वर्क करके आना पड़ेगा, फुल कंडीशनिंग में आना पड़ेगा। साइज तो ऑलमोस्ट चलो ठीक है, बट एक पोजिंग, दूसरा है कि थोड़ा कंडीशनिंग और मिड सेक्शन पे तो इनको बहुत ही ज़्यादा वर्क करके आना पड़ेगा। तो देखते हैं गाइस इस बार क्या परफॉर्मेंस निकाल कर देते हैं जुनैद कालीवाला। वैसे बहुत पुराने एथलीट्स हैं तो इनको एक्सपीरियंस भी है और मेरे को ऐसा लगता है कि इतने दिन में इनको वर्क भी करना चाहिए था मिड सेक्शन पे, बट वाट एवर जो भी है देखते हैं इस बार क्या परफॉर्मेंस निकाल कर देते हैं। भाई आप लोग इनके बारे में कुछ बोलना चाहते हो, मीन्स लाइक कुछ सोचते हो आप अपने तरफ से, तो आप लोग comment बॉक्स में अपना राय दे ही सकते हैं गाइस। तो आज के जो हमारे पांच एथलीट्स थे गाइस, फिर से अगेन मैं वो एक बार और नाम बता दूं आपको, राजा अजीत, डेल्टा दिलीप, लवप्रीत, जुनैद कालीवाला और रवनीत सिंह। तो इनमें से आप लोग बताना खुद कि यदि टॉप फाइव रहे, मतलब नंबरिंग वाइज रहे, तो आप किसको नंबर वन पे रखना चाहोगे, नंबर टू पे किससे, थ्री फोर फाइव। तो आप लोग गाइस खुद comment करके बताना and don't forget to subscribe. यदि आप हमारे चैनल पर न्यू है तो प्लीज don't forget, क्योंकि आपको क्वालिटी विथ कंसिस्टेंसी आपको हमारे चैनल Singh Fitness Era पे वीडियो अपडेट सारा मिलता रहेगा गाइस। तो I hope आपको आज का वीडियो पसंद आएगा एंड मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड।